बिग बॉस ओटीटी के विनर और youtuber elvish yadav की मुश्किलें कम होती हुई नजर नहीं आ रही। आए दिन किसी न किसी कंट्रोवर्सी में एल्विश यादव फंसते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अब जिस कंट्रोवर्सी में एल्विश यादव फंसे हैं वहां से वापस जाना उनके लिए बहुत मुश्किल होता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, आपको याद होगा कि एल्विश यादव को जो है कल गिरफ्तार कर लिया गया है, noida police की तरफ से उन्हें गिरफ्तार किया गया। क्या कुछ मामला है इसके बारे में भी आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले समझिए कि इस पूरे मामले में अपडेट क्या कुछ है। देखिए, एल्विश यादव को गिरफ्तार किया गया, साथ ही कोर्ट ने उन्हें जो है चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। लेकिन news eighteen Hindi dot com की रिपोर्ट के मुताबिक एल्विश यादव से जब पूछताछ की गई तो उन्होंने इस बात को कबूल किया है कि हाँ, दरअसल रेव पार्टी में जो सांपों की तस्करी की जाती थी वो एल्विश यादव ही कराते थे। इतना ही नहीं, पांच लोगों की जिनकी पहले गिरफ्तारी हो चुकी है, ये भी एल्विश यादव ने कबूल किया है कि हाँ, उनकी मुलाकात जो है उन पांच लोगों से हुई थी। हालांकि अभी और पूछताछ जो है की जा रही है कि आखिर कौन-कौन से लोग इनमें शामिल हैं, कहां से वो सांप की तस्करी कराया करते थे और कौन-कौन से वो लोग हैं जिनसे एल्विश यादव ये सांप लिया करते थे और रेव पार्टीज में जो है दिया करते थे। लेकिन अब मैं आपको ये बताती हूँ कि देखिए, एल्विश यादव की मुश्किलें जो है वो किस तरीके से कम होती हुई नजर फिलहाल नहीं आ रही है। देखिए, एल्विश यादव के ऊपर दरअसल वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा एक सौ बीस बी, दो सौ चौरासी जहर से संबंधित लापरवाही भरा आचरण और दो सौ नवासी यानी कि टू नाइन, टू एटी नाइन जानवरों के संबंध में लापरवाही भरा आचरण के प्रावधानों के तहत जो है ये पूरा मामला दर्ज किया गया। इतना ही नहीं, अगर हम सत्ताईस और उनतीस की बात करें तो देखिए ये वो एनडीपीसी के एक्ट है जिनके तहत अब एल्विश यादव की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। और खासकर अगर हम वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की बात करें तो ऐसे में एल्विश यादव को कुल मिलाकर बीस साल की सजा हो सकती है। और इसमें कई धाराएं ऐसी भी हैं जिनमें जो गैर जमानती होती हैं, यानी कि उनमें जमानत जो है वो एल्विश यादव को नहीं मिल सकती है। हालांकि देखने वाली बात होगी कि क्या पुलिस के पास जो है वो इतने ठोस सबूत है या नहीं है कि कोर्ट के अंदर ये प्रूफ किया जा सके कि मुख्य आरोपी आरोपी के तौर पर जो है एल्विश यादव उस रेव पार्टी में थे। आपको एक बार फिर से हम याद दिलाएं कि दरअसल ये पूरा मामला जो है वो कहां से शुरू हुआ। पिछले साल एक खबर सामने आई थी कि ए, नोएडा में जो है एक रेव पार्टी ऑर्गेनाइज की गई। एक उसी रेव पार्टी में जो है सांपों की तस्करी की गई थी, लोगों ने स्नेक वेनम का इस्तेमाल किया गया, जिसके बाद तार जो है वो जुड़ते गए। पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया। जो पांच लोग गिरफ्तार किए गए थे उन्होंने एल्विश यादव का नाम लिया। हालांकि एल्विश यादव से पहले भी पूछताछ हुई, वो लगातार इस बात को नकारते रहे। उन्होंने सोशल मीडिया पर साफ तौर पर कहा कि देखिए, मुझे फंसाने की कोशिश की जा रही है, मैं उस वक्त नोएडा में था भी नहीं। जिसके बाद अब noida police के ऊपर इस बात का जो है दबाव था कि ये बात साबित की जाए कि क्या एल्विश यादव वहां पर थे या नहीं थे, क्योंकि शिकायत में मुख्य आरोपी के तौर पर एल्विश यादव का ही नाम था। लेकिन इन सब के बीच में कई सीसीटीवी फुटेज और कई सबूत जो है वो पुलिस के हाथ लगे हैं, जो इस साफ तौर पर बताते हैं कि एल्विश यादव वहां पर मुख्य आरोपी थे। और अब तो उन्होंने इस बात को कबूल भी कर लिया है कि हाँ, वो उस रात जो है वो उस पार्टी में मौजूद थे और साथ ही वो सांपों की तस्करी किया करते थे और उन्होंने उन पांचों लोगों से मुलाकात की है। लेकिन आप बताइए, आपको क्या लगता है कि क्या एल्विश यादव गुनहगार है या नहीं है? कमेंट बॉक्स में बताइए।